ट्रिग्नोमेट्री पढ़ते हैं, जिसमें बहुत एनडीए का दो चार चारों क्वेश्चन इसलिए पूछा जाता है inverse trigonometric का। इस यह आपका बहुत ईजी है और इजी से सॉल्व कीजिएगा। शॉर्ट ट्रिक से बता रहे हैं, जो बच्चा को यह यह कंसेप्ट याद रहेगा तो सोचिए कि वो कोई भी क्वेश्चन आसानी तरीका से बना लेगा। देखिए साइन इनवर्स, साइन इनवर्स का जो इसका मान होता है हम लोग इसको डालते हैं, इसका पाई बाई टू से आप pi, pi minus pi by two से पाई बाई टू तक इसको हम लोग आउटपुट निकलता है। जब हम वो माइनस वन से वन तक डालेंगे यह आपका डोमेन हो जाएगा, यह आपका रेंज हो जाएगा, यह आपका डोमेन हो जाएगा। अगर यह कॉस के देखते हैं तो जीरो से पाई तक अगर इसका रेंज होता है, जब इसको हम लोग माइनस वन से वन डालते हैं तो अगर इसका टेन इनवर्स का जो होता है माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक होता, होता है इसका डोमेन। इसका सेक इनवर्स क्या होता है आपका माइनस इन्फिनिटी से one, one minus one union हो जाएगा वन से इन्फिनिटी तक होता है। अगर यहाँ पर ध्यान देंगे कॉट के देखेंगे तो जीरो से पाई इसका अब रेंज आएगा, जब माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी डालेंगे तो, और सेक के डालेंगे तो माइनस का था यह आपका आएगा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, जबकि उस पर जीरो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। यहाँ पर सेक में पाई बाई टू एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा क्योंकि किस पाई बाई टू पर डिफाइंड नहीं होता है। अगर यह आपका दिमाग में है तो इसी को जो हम बोलते हैं, इसी को प्रिंसिपल वैल्यू हम लोग बोलते हैं, प्रिंसिपल वैल्यू में आ जाता है। जहाँ पर यह जो होता है, यह इस कंडीशन में देखते हैं कि सभी जो ट्रिगोमेट्रिक जो फंक्शन है वह क्या होता है आपका one one and on to हो जाता है, मतलब कि यह वन वन ऑन टू हो जाता है, मतलब कि बाइजेक्टिव फंक्शन होता है, बाइजेक्टिव फंक्शन हो जाता है। यहाँ तक यह उसी तक हम लोग यह बोलते हैं प्रिंसिपल वैल्यू। प्रिंसिपल वैल्यू अगर जो बच्चा को है अगर दिमाग में बैठ गया यह, यह वन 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 टू कहाँ तक वन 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 टू आएगा तो कोई भी क्वेश्चन इजी तरीका से बना लेगा। देखिए इसमें क्वेश्चन दिया माइनस दिया साइन इनवर्स माइनस वन दिया हुआ है, तो यह ध्यान देंगे कि इस किस क्वाड्रेंट में चला गया, तो इस यह क्वाड्रेंट में चला गया, यह आपका थर्ड में आ गया और फोर्थ में चला गया। ध्यान देंगे फोर्थ अगर थर्ड में जाएगा तो पाई हो जाएगा, पाई प्लस पाई बाई आपका हो जाएगा टू, और यहाँ पर हो जाएगा माइनस पाई बाई टू। तो ध्यान देंगे यह जो प्रिंसिपल वैल्यू के अंदर नहीं आ रहा है, इसका प्रिंसिपल वैल्यू यहाँ पर दिया हुआ है, प्रिंसिपल वैल्यू के अंदर नहीं आ रहा है, इसका मतलब कि इसका जो मान यह नहीं होगा, यह होगा। और इसका जो मान यहाँ ध्यान देंगे इसका जो वैल्यू प्लस में है तो इसका प्लस में लाई करने के साइन इनवर्स है, तो साइन इनवर्स जो है थर्ड प्लस लाई करता है पहला और दूसरे में लाई करता है, तो पहला दूसरा में इसका मान होता है आपका पैंतालीस, तो pi pi by pi minus pi by fourth यह हो जाएगा आपका सेकेंड वाला का हो जाएगा, और यह पाई बाई फोर्थ यह हो जाएगा आपका फर्स्ट में। तो देखेंगे कि यह pi by three pi by four जो हो जाएगा आपका 135 के मान हो जाएगा, 135 या 90 माइनस नब्बे और 90 हैं जो इसमें लाई नहीं कर रहा है, इसका मतलब कि प्रिंसिपल वैल्यू यह आपका नहीं होगा, आपका पाई बाई फोर हो जाएगा, प्रिंसिपल वैल्यू आपका हो जाएगा।
थर्ड क्वेश्चन जो कह रहा है कॉस इनवर्स माइनस दिया हुआ रूट थ्री बाई टू, इसको देखा जाए कॉस कहाँ नेगेटिव लाई करता है, तो कॉस जो सेकेंड में नेगेटिव लाई करता है और थर्ड में नेगेटिव लाई करता है। तो इसका इसका मान जो हो जाएगा आपका, यह तीस का, ये इसका देखते हैं तो इसका मान होता है आपका पाई बाई सिक्स का मान होता है, तीस का मान होता है यह तीस डिग्री का। यह सेकेंड में जाएगा तो pi minus pi by six मतलब हो जाएगा आपका एक सौ अस्सी हो जाएगा माइनस तीस तो हो जाएगा डेढ़ सौ, मतलब कि हो जाएगा फाइव पाई बाई सिक्स। जो इसमें आपको लाई नहीं कर रहा है, इसमें लाई आपको सेकंड में क, या आपका कॉस के लाई अंदर कर रहा है। थर्ड वाला, सेकंड वाला देख रहे हैं, थर्ड वाला देख रहे हैं तो pi plus pi by six जो होगा सेवन पाई बाई हो जाएगा, या दो सौ आपका दस हो जाएगा। जो इसके अंदर जीरो से पाई है यह इसमें नहीं लाई करेगा, इसका मतलब कि यह प्रिंसिपल वैल्यू नहीं होगा, आपका पाई बाई जो सिक्स हो जाएगा ये आपका प्रिंसिपल वैल्यू हो जाएगा। तो देखिए यह कोई भी क्वेश्चन आपको इजी तरीके से सॉल्व हो जाएगा। अगला हम दो क्वेश्चन देखते हैं, दे रहा है tan inverse root under three plus tan inverse minus root under three. अगर यह बच्चा को दिमाग में बिठा ले, कॉन्सेप्ट उसको क्लियर है तो कोई भी इजी तरीके से बना लेगा। इसका मान जो होगा ध्यान देंगे, इसका जो मान लाई करेगा तो यहाँ पर आपको फर्स्ट और यह का किसमें लाई करेगा, यह थर्ड में लाई करेगा। तो ध्यान देंगे इसका जो मान है, इसका अगर प्रिंसिपल भी देखा जाएगा, ध्यान देंगे प्रिंसिपल भी देखा कितना इजी तरीका से सॉल्व करना है, उतना हम पूरा लाइन बाय लाइन बनाइएगा तो सोचिए कि क्या होता है, आपको ट्रेन छूट जाएगा, इंडिया ऑफिसर बनना मुश्किल हो जाएगा। तो ध्यान देंगे यहाँ पर इसका जो मान हो जाएगा इसके अंदर लाई करना, इसका मतलब कि यह जो थर्ड में आपको जाने वाला है तो एक सौ अस्सी से ज़्यादा हो जाएगा, इसका मतलब कि थर्ड में सोच भी नहीं करेंगे, अब फर्स्ट में इसका मान आ जाएगा पाई बाई केवल थ्री हो जाएगा। इसका सोचेंगे तो यह आपको लाई करेगा, सेकेंड में लाई करेगा और फोर्थ में लाई करेगा। सेकंड में लाई करेगा, ध्यान देंगे यहाँ पर यह जो माइनस में, यह माइनस में नब्बे है और यह माइन प्लस में नब्बे है, इसी के अंदर लाई करेगा, इसी के यह ओपन है वो इसी के अंदर लाई करेगा। अगर यह चल जाएगा इसमें, अगर फोर्थ में आएगा तो माइनस में आएगा, सही बात है, आइए कहा पाई से ज़्यादा हो जाएगा, इसका मतलब कि हमको माइनस में आ जाएगा, इसका मतलब कि इसका मान जो आएगा माइनस पाई बाई थ्री। अब दोनों को क्या क्या जोड़ है, यहाँ पर जोड़ के साइन है, जोड़ों को जोड़ेंगे तो आएगा जीरो। तो देखिए कोई भी यह क्वेश्चन बहुत इजी था, इसलिए इजी क्या था, जो बच्चा का और कंसेप्ट क्लियर है तो यह दिमाग में उसको डाल लेगा कि टेन जो ऑड फंक्शन है, टेन इनवर्स ऑड फंक्शन हो जाएगा। तो टेन जब ऑड फंक्शन हो जाएगा तो इसको क्या करेंगे, ऑड फंक्शन ऑड फंक्शन यह माइनस जो है बाहरी निकल जाएगा, और जब माइनस बाहरी निकल जाएगा तो यह यह यहाँ पर माइनस हट जाएगा यहाँ से और यहाँ पर आ जाएगा, तो यह कट जाएगा, डायरेक्ट कट जाएगा। तो इतना उसको दिमाग नहीं लगाना था, मेन हो उसको मुद्दा अगर उसको क्लियर कंसेप्ट है मैथ में तो कोई भी क्वेश्चन इजी तरीका से बन जाता है। अगर मान लें फिजिक्स में उसको क्लियर है, केमिस्ट्री में क्लियर है, तो उसको इजी तरीका से बन जाता है। देखते अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, मान लीजिए क्या हो जाएगा, उसको टेन इनवर्स दिया हुआ है, टेन इनवर्स दिया उसको one by root under three दिया हुआ है, और इसको अगर कह रहा है कि इसका प्रिंसिपल वैल्यू दिया, ऑप्शन चार गो ऑप्शन में दे दिया है, प्रिंसिपल वैल्यू को दे दिया चार गो ऑप्शन, तो यह बच्चा अगर सोचेगा कि यह फर्स्ट में लाई करता है पॉजिटिव या थर्ड में लाई करता है, इतना को सोचेगा और उसके बाद बनाएगा, तीनों निकालेगा तो दिक्कत हो जाएगा। ये मैं डायरेक्ट प्रिंसिपल वैल्यू सीधे इसका याद करके रखेगा और देख लेगा कि इसका मान माइनस नब्बे से नब्बे लाई करेगा। और यह तो कहा था नब्बे से एक सौ अस्सी से ज़्यादा हो जाता है, थर्ड में जाएगा तो इसका मतलब कि फर्स्ट वाला बात सोचेंगे, फर्स्ट में इसके बाद सोचेंगे तो प्लस में आएगा, इसका मतलब पाई बाई हो जाएगा सिक्स, मतलब तीस डिग्री के इसका मान हो जाएगा। तो यह इतना स्पीड आपको सोचिएगा तब तेजी से कोई भी क्वेश्चन बन जाएगा। I hope मेरे बात समझ में आया होगा। इन्वर्स ट्रिग्नोमेट्री आपको बहुत ईजी तरीका से सॉल्व कर लीजिएगा जब आपको यह जो मान आपको दिमाग में बैठा रहेगा तब। यह आपका रेंज जो है प्रिंसिपल वैल्यू इसका कहलाता है inverse trigonometry का। यहाँ पर जो फंक्शन जो होता है वन और वन टू मतलब कि बाइजेक्टिव फंक्शन हो जाता है और यह आपको दिमाग में बैठा हुआ है और आपको क्लियर आ जाएगा। यह आपका डोमेन होता है, ये आपको दिमाग में रखना है, डोमेन होता है यानी कि आपको टेन जो टेन थीटा अगर मतलब ट्रिगोमेट्री के जान याद रखिएगा तो यह रेंज हो जाता है ट्रिगोमेट्री में। अगर कहा था इन्वर्स ट्रिगोमेट्री है तो यह आपका यह डोमेन हो जाएगा, यह आपका रेंज हो जाएगा। I hope आप समझे होंगे। हम आपको जो वीडियो आज अभी कल वीडियो भी नहीं डाल डाल पाए थे NDA वाला, आज भी नहीं डाल पाए हैं, यह शॉर्ट शॉर्ट आपको डा, डाल रहे हैं। सोच रहे हैं कि आपको बने रहे क्योंकि अभी मेरा जहाँ पे बना रहे हैं वहाँ पर थोड़ा डिस्टर्बेंस ज़्यादा है। आपको आज नेक्स्ट वीडियो मिलेगा, आपको सिक्स आपको वीडियो डालेंगे NDA का, जो आपको कम्प्लीटली आपको क्लियर कर देगा। फोर्थ कंडीशनल प्रोबेबिलिटी आपको देखिए कंटिन्यू बने रहिए। अगर आपको अच्छा वीडियो लग रहा है तो इसको शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, अपने आस पड़ोस को जो भी दोस्त आपके पास हैं अगर रिलेशनशिप के उसके पास शेयर कीजिए। और अगर जो भी अगर कन्फ्यूजन आपको हो रहा है तो मेरा whatsapp नंबर दे, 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 दिए हुए हैं, उसमें आप कोई भी कन्फ्यूजन आपका प्रॉब्लम में है मैथ का, आप फिजिक्स में केमिस्ट्री में, तो आप बिना बिना आप कुछ सोचे समझे मैं से कांटेक्ट करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं। इतने का अगर बातों को ख़त्म करता हूँ। जय हिंद।